एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे दोस्तों आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप ba 2nd year में हैं और शिक्षाशास्त्र ले रखे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करें ba 2nd year में तो जो प्रथम प्रश्न पत्र है वो है शिक्षा-मनोविज्ञान, उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। ये आठवां वीडियो है, इसके पहले सात वीडियोस पढ़ चुके हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक दी हुई है, वहाँ से जाकर देख लीजिए। ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है, इसकी मुश्किल से आठ से दस क्लास और चलेंगी। शिक्षा-मनोविज्ञान पूरा क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। आज हम बात करेंगे मानसिक विकास के बारे में। किसी बालक के अंदर मानसिक विकास किस प्रकार से होता है, उसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं, इन चीज़ों के बारे में हम गहनता से अध्ययन करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करें मानसिक विकास तो इसको अंग्रेजी में कहते हैं मेंटल डेवलपमेंट। ठीक है, वुडवर्थ के शब्दों में अगर देखें तो वुडवर्थ को शब्द, वुडवर्थ के शब्दों में मानसिक विकास पंद्रह से बीस वर्ष की आयु में अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है। तो आपसे यह प्रश्न पूछ सकता है कि बालक का मानसिक विकास पंद्रह से बीस वर्ष की आयु में अपनी उच्चतम सीमा पर पहुंच जाता है, यह कथन किसका है? तो आपको मेरे प्यारे दोस्त बड़े ही मुस्कुरा के जवाब देना रहेगा कि वुडवर्थ ने इसको कहा था। ठीक है, बात करें तो किशोर काल में मानसिक विकास की निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। तो हम इस जो मानसिक विकास है ये किशोर काल के परिप्रेक्ष्य में लेकर चलेंगे, उसको ही ध्यान में रख के चलेंगे। तो इसमें देखें तो इसकी विशेषताएं क्या हैं, निम्नलिखित हैं। जैसे नीचे में पहला पॉइंट जो आपका दिया है, ये दिया है बुद्धि का अधिकतम विकास। ये विशेषता बालक किशोरावस्था में अधिक पाई जाती है कि उसमें बुद्धि विकास जो होता है काफ़ी अच्छे से होता है। चलिए स्टार्ट कर देखते हैं। पहला पॉइंट जो है बुद्धि का विकास, बुद्धि का अधिकतम विकास। किशोरावस्था में बुद्धि का विकास अपनी सीमा तक पहुंच जाता है। अगर देखें तो किशोरावस्था में जो बुद्धि का विकास होता है वह अपनी सीमा तक पहुंच जाता है, मतलब अपने चरम सीमा पर होता है। वहां पे बालक के जो बुद्धि का विकास होता है वो क्या काफ़ी तीव्रता से बढ़ रहा होता है और शायद आगे चल के किशोरावस्था के बाद जब आप प्रौढ़ अवस्था में पहुंचते हैं तो वहां से फिर धीरे धीरे क्या बुद्धि का विकास नीचे की ओर जाना स्टार्ट हो जाता है। यह विकास हर्म-, हार्मन के अनुसार देखें तो पंद्रह वर्ष और स्पेंसर के अनुसार देखें तो चौदह से सोलह वर्ष के बीच में होता है। जब ये बुद्धि किशोरावस्था में देखें, अगर हरमान ने क्या कहा है, हरमान ने कहा है कि जो ये बुद्धि का विकास होता है ये पंद्रह वर्ष की आयु में अपनी अधिकतम सीमा पर पहुंच जाता है। और स्पेंस, स्पीयरमैन ने कहा है, उन्होंने कहा है कि चौदह से सोलह वर्ष के बीच में जो है ये अपनी अधिकतम सीमा पे पहुंच जाता है। ठीक है, बात करें, आपसे प्रश्न पूछ सकता है कि किशोरावस्था में बुद्धि का विकास अपनी सीमा पर, सीमा तक पंद्रह वर्ष की आयु में पहुंच जाता है, यह किसने कहा है? तो आपको ध्यान में रखना रहेगा, हार्मन ने कहा है। अगर आपसे पूछ ले कि किशोरावस्था में बुद्धि का विकास अपनी सीमा तक चौदह से सोलह वर्ष की आयु के बीच पहुंच जाता है, यह किसका कथन है? तो आपको ध्यान में रखना रहेगा स्पीयरमैन का कथन है। ठीक है, देखते हैं अगला पॉइंट मेरे प्यारे दोस्तों। तो अगला पॉइंट जो है वो होता है रुचि का विकास। रुचियों का विकास जो है ये आपकी दूसरी विशेषता होती है किशोरावस्था में मानसिक विकास के अंतर्गत, ठीक है। चलिए इसमें देखा जाए तो इसमें कह रहा है शारीरिक शारीरिक स्वास्थ्य, रुचियों का विकास जो है कब होता है, तो बालक का जो है शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति उसकी रुचि ज़्यादा बढ़ जाती है, अध्ययन में उसकी रुचि ज़्यादा बढ़ती है क्योंकि वो नई नई चीज़ों को सुनता है, पढ़ता है, तो उसमें भी उसकी चरित्र में उसकी रुचि ज़्यादा बढ़ जाती है। मानसिक स्वास्थ्य में भो अच्छा भोजन, वेशभूषा, जीवन के प्रति आदर्शों से संबंधित रुचियों का विकास इसकी प्रमुख विशेषता हो जाती है। किसकी? तो मेरे प्यारे दोस्त बालक की हो जाती है। किस अवस्था में? तो किशोरावस्था में। ये आपको ध्यान में रखना है। अगला पॉइंट जो है आपका, तो जो तीसरी विशेषता है मेरे प्यारे दोस्त, तो मानसिक विकास की जो तीसरी विशेषता हो जाती है वो हो जाती है सीखने की क्षमता का विकास। बालक कितने अच्छे से किसी चीज़ को, कितने जल्दी, कितने स्पीड में किसी चीज़ को सीख सकता है, ये क्या हो जाती है, अगली विशेषता हो जाती है मानसिक विकास की तीसरी विशेषता। देखें, जिज्ञासा प्रवृत्ति की प्रबलता प्रबलता के कारण किशोर शीघ्र सीखने का प्रयास करता है। तो बात करें जो ये तीसरी विशेषता है सीखने की क्षमता, ये क्यों हो जाती है? क्योंकि किशोरावस्था में बालक या बालिका जो कोई भी हो, उनकी जो जिज्ञासा होती है, किसी भी चीज़ को जानने की लालसा होती है, जब वो कोई चीज़ नई नई चीज़ सुनते हैं तो उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस उठने लगते हैं। वो क्या नहीं, क्यों और कैसे पे विश्वास जब करने लगते हैं, वो क्या का प्रश्न नहीं पूछते, क्यों और कैसे प्रश्न पूछने लगते हैं। जैसे कोई चीज़ हुआ तो वो नहीं पूछते ये क्या है, वो पूछते हैं क्यों हुआ, कैसे हुआ। तो जब ये प्रश्न उठने लगते हैं तो उस समय जो है बालक सीखना स्टार्ट कर इतना स्पीड में उस समय चरम अपनी चरम सीमा पर होता है, अच्छे से किसी चीज़ को ऑब्जर्व कर पाता है, सीख पाता है, ठीक है। बात करें इस समय उसमें सीखने की क्षमता का अधिक विकास होता है, ठीक है, ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। बात करें जो चौथी विशेषता है मानसिक विकास की, वो है चिंतन शक्ति का विकास। जो चौथी विशेषता मेरे प्यारे दोस्त वो क्या है, चिंतन शक्ति का विकास है। ये मानसिक विकास की चौथी विशेषता है। इसमें देखें इस अवस्था में किशोर किशोरियों में मूर्त एवं अमूर्त चिंतन की शक्ति आ जाती है। जो किशोर किशोरियाँ होती हैं, बालक बालिकाएं होते हैं, जब ये किशोरावस्था में पहुंचते हैं तो इस इनमें फर्क समझ में आ जाता है क्या चीज़ अच्छा है और क्या चीज़ बुरा है, ठीक है। तो वो अर मूर्त और अमूर्त अमूर्त का चिंतन शक्ति इनके अंदर आ जाती है। मतलब अपने प्रति क्या सही है, क्या गलत है, क्या चीज़ वाकई में हो सकता है, ये नहीं हो सकता, ये सारी चीज़ें उनके दिमाग में आने लगती हैं, वो चीज़ों को वो जानना स्टार्ट कर देते हैं। इसकी सहायता से वे विभिन्न विषयों की आलोचना भी कर सकते हैं। मतलब अगर उनके अंदर जब ये विकास हो जाता है, वो समझने लगते हैं क्या ठीक है क्या नहीं ठीक है, तो वो कोई भी क्षेत्र में आपको ले जाओ तो वहाँ पे उसकी आलोचना भी कर सकते हैं, उसके बाद व्याख्या भी कर सकते हैं, मतलब उसकी अच्छाइयों को भी देख सकते हैं, उसकी बुराइयों को भी देख सकते हैं। ये आपका रहा चौथा चौथी विशेषता किसका? मानसिक विकास की। बात करें आपकी पांचवीं विशेषता की, तो मानसिक विकास की जो पांचवी विशेषता है मेरे प्यारे दोस्त, वो है कल्पना शक्ति का विकास। बालक के अंदर, किशोर किशोरियों के अंदर क्या हो जाती है? कल्पना शक्ति का विकास होता है किशोरावस्था में। ये मानसिक विकास की चौ पांचवी विशेषता है, ठीक है। चलिए, इस अवस्था में किशोर कल्पना जगत में विचरण करता है, इसमें और उसमें दिवा स्वप्न देखने की प्रवृत्ति आ जाती है। जो बालक होता है या किशोर होती हैं या किशोरियाँ होती हैं, वो इस अवस्था में क्या हो जाती हैं, कल्पना जगत में विचरण करने लगती हैं। मतलब जो चीज़ उन्हें बनना होता है, जो चीज़ उनके, जो चीज़ देखते हैं आसपास के माहौल में देखते हैं, तो उन चीज़ों की क्या एक कल्पना करने लगते हैं, सोचने लगते हैं कि हाँ काश मैं भी डीएम बनता, काश मैं भी दरोगा बनता, काश मैं भी आगे चल के डॉक्टर बनूंगा तो ये करूंगा, और इंजीनियर बनूंगा तो ये करूंगा, मास्टर बनूंगा तो ये करूंगा। तो ये सारी चीज़ें क्या वो कल्पना करने लगते हैं, और जब ये सारी चीज़ें उनके दिमाग में चलने लगती, कल्पना करने लगती हैं, तो वो खुली आंखों से दिन में सपना देखना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट देखें, छः नंबर, छः नंबर जो है मानसिक तर्क शक्ति का विकास। ये मानसिक विकास का छठवां क्या छठवीं विशेषता है क्या? तर्क शक्ति का विकास। तो इसमें क्या होता है कि किशोर क्या किशोर इस आयु में बिना तर्क किए वह किस बात को मानना, किसी बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता, क्योंकि किशोर में इस आयु में तर्क व बात विवाद की शक्ति का विकास हो जाती है। मतलब कह रहे हैं उस बालक जो किशोर किशोर होते हैं या किशोरियाँ होती, बालक बालिकाएं होते हैं, उनके अंदर क्या इस आयु में जो है तर्क शक्ति की ज़्यादा प्रबलता हो जाती है। इस कारण वो किसी बात को बिना जाने बिना परखे, वो बात विवाद के बिना तर्क के उस चीज़ को मानने से इनकार कर देते हैं। तो ये किस कारण से, तो उनके अंदर क्या हो जाती है, ये विशेषता उनके अंतर्गत आ जाती है, ठीक है। कब? किशोरावस्था में, मानसिक विकास के अंतर्गत। चलिए जो अगला पॉइंट है वो है स्मरण शक्ति का पूर्ण विकास। इसमें क्या होता है, बालक और बालिकाएं अच्छे तरीके से क्या स्मरण कर सकते हैं, किसी चीज़ को सीख सकते हैं। तो मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि 18 से 19 वर्ष की आयु तक किशोर स्मृति की अधिकतम मात्रा प्राप्त कर लेता है। क्या मनोवैज्ञानिक मानते हैं कि जो 18 से 19 वर्ष की आयु होती है, यहाँ तक पहुँचते पहुँचते बालक जो है या किशोर जो है स्मृति की अधिकतम मात्रा प्राप्त कर लेता है। मतलब किसी चीज़ को जो सीखने की क्षमता होती है वहाँ पे सबसे अधिक होती है, तभी वह वैवाहिक कार्यों में रुचि लेता है, ठीक है, तभी वह क्या वैवाहिक कार्यों में रुचि लेता है। ये क्या मनोवैज्ञानिकों का मानना है। बात करें जो आपका अगला पॉइंट है, आठवां नंबर और शायद लास्ट पॉइंट है, ये है भाषा का विकास। जब बालक या बालिका, किशोर या किशोरियाँ जब ये 14 से 16 वर्ष के बीच में होती हैं, इनके मानसिक विकास के अंतर्गत जो आठवीं विशेषता आती है वो आती है भाषा का विकास। इस अवस्था में इस अवस्था में शब्द भंडारण हेतु शब्द भंडार बहुत विस्तृत हो जाता है। मतलब जो बालक या बालिकाएं होते हैं जब वो इस अवस्था में पहुंचते हैं तो वो इतनी चीज़ों से परिचित वाकई हो चुके होते हैं, इतनी चीज़ों से परिचित हो चुके होते हैं, इतने शब्द सुन लेते हैं, इतनी सारी तरीके जान लेते हैं कि उनके अंदर क्या हो जाता है, जो शब्द का भंडारण हो जाता है, वो अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए हिचकिचाते नहीं, मतलब हर चीज़ को व्यक्त करने के लिए उनके पास इतने सारे शब्द आ जाते हैं कि वो उन चीज़ों को अच्छे से क्या कर पाते हैं, व्यक्त कर पाते हैं। पढ़ने लिखने में योग्यता बढ़ जाने के कारण किशोर कहानियाँ, उपन्यास, पत्रिकाओं में रुचि लेते हैं, लेने लगता है। जब बालक जो होता है पढ़ने में क्या उसकी योग्यता जो होती है, पढ़ने और लिखने में योग्यता बढ़ जाती है। जब वो किसी चीज़ को बहुत अच्छे से पढ़ लेता है और पढ़ने के साथ साथ ही वो क्या उस चीज़ को समझ भी पाता है। जैसे ऐसा नहीं कि बस किताब खोला पढ़ते चला गया, जब वो पढ़ता है और वो चीज़ सीधे सीधे उसके दिमाग में बैठती रहती है तो वो क्या करने लगता है मेरे प्यारे दोस्त, तो वो कहानी, उपन्यास, पत्रिकाओं में रुचि लेने लगता है। वो नई नई कहानियाँ ढूंढता है, नई नई पत्रिकाएं पढ़ता है और नई नई क्या उपन्यास को पढ़ता है और उससे काफ़ी ज़्यादा आनंदित होता है, तो उस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा उसमें इंटरेस्ट लेता है। ठीक है, भाषा विकास पर विद्यालय तथा सामाजिक संपर्क और वातावरण का प्रभाव पड़ता है। जो भाषा विकास है मेरे प्यारे दोस्त, इस पर अगर देखें तो इस पर मुख्य रूप से दो चीज़ों का प्रभाव पड़ता है। सबसे पहला क्या विद्यालय का और दूसरा क्या सामाजिक विकास का। बालक विद्यालय में जब जाता है तो वहाँ के टीचर, वहाँ के छात्र, वहाँ के लोग किस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, तो उन चीज़ों का क्या होता है बालक के ऊपर प्रभाव पड़ता है। क्योंकि जब बालक वहाँ पे देख रहा है सौ बच्चे, दस बारह टीचर एक लैंग्वेज बोल रहे हैं, तो वो भी वही चीज़ बोलने का प्रयास करता है। साथ ही साथ उसके सामाजिक जो सामाजिक भाषा होता है, सामाजिक संपर्क होता है उसका, उसका भी प्रभाव उसके ऊपर पड़ता है। अब विद्यालय में पूरा दिन पूरी रात तो रहेगा नहीं, आठ से नौ घंटे रहता है, तो वहाँ पे तो उस अनुसार चलता है। जब वो घर आ जाता है अपने, तो वहाँ पे देखता है कि उसके घर वाले, उसके आस पड़ोस वाले जो उससे मिलते हैं, जो संपर्क में आते हैं, वो लोग किस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, तो वो भी उसी भाषा में ढलने का प्रयत्न करता है। और मेरे प्यारे दोस्त, वो उसका भी प्रभाव इसके ऊपर पड़ता है। अक्सर बालक स्कूल में शुद्ध हिंदी बोलते हैं और गांव आने के बाद क्या अपनी देहाती स्टार्ट कर देते हैं। यही कारण है कि वो या ना तो शुद्ध हिंदी ठीक से बोल पाते हैं और ना ही अपने यहाँ के देहाती भाषा। अभी उनको कह दो कोई चीज़ उनकी अगर गायब हो जाती है या कोई चीज़ गायब हो जाती तो अक्सर करके जो गांव के लड़के होते हैं धीरे धीरे शुद्ध हिंदी बोलना, खड़ी बोली, खड़ी हिंदी बोलना स्टार्ट करते हैं। तो वो कहते हैं मेरा ये चीज़ हेरा गया, मतलब मेरा ये चीज़, ये चीज़ तो जान रहे हैं ठीक है, चलो मान लो मेरा गेंद हेरा गया, मतलब वो शुद्ध हिंदी भी बोलने का प्रयत्न कर रहे हैं और उसमें जो हेरा गया शब्द है वो हेरा जाना शब्द जो क्या हो जाता है, देशज भाषा हो जाती है, देशज शब्द हो जाता है। इसीलिए क्या होता है उनको बोलने में काफ़ी ज़्यादा कठिनता का सामना करना पड़ता है। ये किस कारण, तो जो उनके ऊपर सामाजिक संपर्क का वातावरण होता है उसके कारण होता है। तो I hope मेरे प्यारे दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो फटाफट लाइक लाइक करो और उसके बाद अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।